हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग। आज वीडियो का टॉपिक बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। आज वीडियो में आपको बताऊंगा व्हेन HOUSEREMAINSVACANT, तो ऐसी कंडीशन में आप ग्रॉस एनुअल वैल्यू और एनुअल वैल्यू को कैसे कैलकुलेट करेंगे। जब घर ओनर का VACANT होता है तो याद रखिएगा उतने मंथ्स का उसे RENT रिसीव नहीं होता है, तो इसका इफेक्ट सिर्फ आपके ग्रॉस एनुअल वैल्यू पे पड़ता है। तो जब घर आपका VACANT है तो ऐसी कंडीशन में ग्रॉस एनुअल वैल्यू कैलकुलेट करने का तरीका बिल्कुल बदल जाएगा। तो ये हेडिंग सबसे पहले अपनी कॉपीज में लिख लीजिए, क्योंकि अगर आपने ये नहीं देखा कि घर आपका VACANT है तो आपका ग्रॉस एनुअल वैल्यू गलत, और वो गलत तो एनुअल वैल्यू भी फिर आपका क्या होगा, गलत हो जाएगा। आज आपको एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन के थ्रू मैं एक्सप्लेन करूंगा कि जब घर आपका VACANT होता है तो सबसे पहले आप ग्रॉस एनुअल वैल्यू को कैसे कैलकुलेट करेंगे और उसके बाद एनुअल वैल्यू कैसे आप फाइंड आउट करेंगे। क्वेश्चन देखिए आपके स्क्रीन पे आ चुका है, चाहे तो आप इसको कॉपीज में नोट डाउन कर लीजिए या इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। क्वेश्चन देखिए, पहले तो ये बोल रहे हैं determine the annual value of the house in the following cases. EXPECTEDRENT आपको वन लाख रुपीस दिया है, house let out at the rate ten thousand per month, house tax paid by the owner nine thousand, ten percent of MUNICIPALVALUE, HOUSEREMAINSVACANT for one month and three month. तो यहाँ देखिए आपको EXPECTEDRENT क्वेश्चन में डायरेक्टली गिवन है। प्रीवियस वीडियोस में मैंने आपको बताया था कि EXPECTEDRENT सबसे पहले आप कैलकुलेट करते हैं म्युनिसिपल RENT से, FAIRRENT से और स्टैंडर्ड RENT को कंपेयर करके। जब क्वेश्चन में आपको EXPECTEDRENT डायरेक्टली गिवन है तो अगर क्वेश्चन में म्युनिसिपल RENT या FAIRRENT गिवन भी होता तो भी हम लोग कंपेयर नहीं करते। अब यहाँ पे देखिए बिल्कुल लास्ट में गिवन है कि जो घर है वो एक कंडीशन है एक महीने के लिए VACANT है और दूसरी कंडीशन है तीन महीने के लिए VACANT है। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इसको दो पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं। पहला केस ले लेते हैं ए और दूसरा केस ले लेते हैं बी। पहला केस हो जा जब घर आपका एक महीने के लिए VACANT है और दूसरा केस जब घर आपका थ्री मंथ्स के लिए VACANT है। सबसे पहले ये कॉपी में लिख लीजिएगा कि अगर घर आपका बारह महीने के लिए VACANT है, मतलब घर आपका LETOUT हुआ ही नहीं, तो उस केस में ग्रॉस एनुअल वैल्यू आपकी आएगी निल। अगर घर आपका एक महीने के लिए या तीन महीने के लिए तब तो आपको वैल्यू फाइंड आउट करनी है। अगर क्वेश्चन में गिवन है घर आपका पूरे बारह महीने के लिए VACANT है, आपने घर LETOUT किया ही नहीं है, तो वहां पे आपकी ग्रॉस एनुअल वैल्यू निल आएगी। और जो आपका ये एक महीने के लिए घर VACANT है या तीन महीने के लिए घर VACANT है, इसका सिर्फ इफेक्ट आपका ग्रॉस एनुअल वैल्यू पे पड़ेगा, एनुअल वैल्यू पे इसका इफेक्ट नहीं होता। आप जो कैलकुलेशन करेंगे, ठीक है, वो वैल्यूज आपकी ग्रॉस एनुअल वैल्यू की चेंज होगी। सबसे पहले यहाँ पे हम लोग कैलकुलेट कर लेते हैं कि ग्रॉस एनुअल वैल्यू आप फाइंड आउट करेंगे कैसे। Gross annual value find out करने के लिए हमें यहाँ पे दो चीज़ें लिखनी होती हैं, आपको मैंने प्रीवियस वीडियोस में बताया था। और कोई भी क्वेश्चन आप करेंगे सबसे पहले यहाँ पे आप लिखेंगे EXPECTEDRENT, जो भी क्वेश्चन में गिवन होगा, उसके नीचे लिखेंगे ACTUALRENT, और इन दोनों को कंपेयर करके आपको मिल जाएगा ग्रॉस एनुअल वैल्यू। यहां भी मैं लिख देता हूं कि पहले आप कैलकुलेट करेंगे EXPECTEDRENT और ACTUALRENT, और जो वैल्यू आपकी आएगी उससे आपको क्या मिल जाएगा, ग्रॉस एनुअल वैल्यू। अब ये फाइंड आउट कैसे होगा? आप क्वेश्चन में देखिए आपको EXPECTEDRENT 1 लाख रुपीस दिया है, तो यहां भी मैं 1 लाख लिख देता हूं और यहां भी EXPECTEDRENT 1 लाख आपका आ जाएगा। क्वेश्चन में लिखा है कि जो आपका ACTUALRENT है वो आपका 10,000 पर मंथ है। यहां पे आप देखेंगे एक महीने के लिए घर आपका VACANT है, तो आप ये देखिए कि आपको कितने मंथ्स का RENT मिला होगा, 11 महीने का, क्योंकि 12 में से एक महीने अगर आप हटा देंगे तो 11 महीने का RENT आपको मिल गया होगा। तो यहाँ पे ACTUALRENT कितना आएगा, 10,000 इंटू 11, तो ये 11 मंथ से जब मल्टीप्लाई होगा तो ये 1,10,000 आएगा। इस कंडीशन में गिवन है कि जो घर आपका है वो 3 महीने के लिए VACANT है, तो 9 मंथ्स तो LETOUT हुआ है, तो यहां पे आ जाएगा 10,000 इंटू 9, ये आ जाएगा 90,000। ठीक है, ये इसी टाइप का मैंने आपको क्वेश्चन एक प्रीवियस वीडियो में कराया था कि जो ACTUALRENT आपका था वो 6 मंथ्स के लिए गिवन था। वो केस और ये केस देखिए आपका अलग है। यहाँ पे क्वेश्चन में गिवन है कि घर आपका VACANT है और वहां पे डायरेक्टली ये गिवन था कि जो घर आपका है उसका ACTUALRENT आपको 6 मंथ्स का ही गिवन है। ये दोनों कंडीशन अलग होती है। जब क्वेश्चन में स्पेसिफिकली मेंशन है कि घर आपका VACANT है तो आप इस तरीके से कैलकुलेट करेंगे जैसे मैं आपको बता रहा हूं। अब यहाँ पे देखिए GAV कैलकुलेट करने का तरीका ये होता है कि EXPECTEDRENT में और ACTUALRENT में आप कंपेयर करेंगे, which ever value is more वो आपका GAV हो जाता है। तो यहाँ पे आप देखेंगे EXPECTEDRENT 1 लाख है और ACTUALRENT आपका 1,10,000 आ रहा है, तो दोनों में से कौन सी वैल्यू बड़ी है, 1,10,000, तो वो बन जाएगा आपका GAV। तो GAV के लिए सिर्फ ये करना होता है कि दोनों में से जो वैल्यू बड़ी है वो आपका ग्रॉस एनुअल वैल्यू आप लिख देंगे। यहां पे आप देखेंगे EXPECTEDRENT आपका 1 लाख है, ACTUALRENT आपका 90,000 है, तो GAV कितना होना चाहिए? आप कहेंगे कि भाई 1 लाख ज़्यादा है तो GAV कितना होगा आपका 1 लाख रुपीस। अब एक चीज कॉपीज में नोट डाउन कर लीजिएगा, जब घर आपका VACANT है, इसको हाईलाइट करके लिख लीजिएगा, जब घर आपका VACANT होगा ऐसी कंडीशन में चाहे आपका EXPECTEDRENT ज़्यादा हो या ACTUALRENT ज़्यादा हो, दोनों ही कंडीशन में ग्रॉस एनुअल वैल्यू आपका ACTUALRENT होगा। आप कोई भी क्वेश्चन करेंगे, अगर क्वेश्चन में गिवन है कि घर आपका VACANT है, तो in that case ACTUALRENT is directly treated as gross annual value. तो यहाँ पे आप देखेंगे ACTUALRENT 1,10,000 है, अगर ये आपका ज़्यादा होता तो भी मैं ACTUALRENT को ही क्या लिखता, ग्रॉस एनुअल वैल्यू। और यहाँ पे आप देखेंगे ACTUALRENT 90,000 है, ये भले ज़्यादा है मगर मेरी ग्रॉस एनुअल वैल्यू कितनी हो जाएगी, 90,000। तो किसी भी क्वेश्चन में जब आपको मेंशन होगा कि घर आपका VACANT है तो उस कंडीशन में आप कंपैरिजन नहीं करेंगे, आप लिखेंगे पूरा कि ये EXPECTEDRENT है, ये ACTUALRENT है, मगर ग्रॉस एनुअल वैल्यू सीधे उठा के आप ACTUALRENT को मेंशन कर देंगे, चाहे वो ज़्यादा हो चाहे वो कम हो। तो इस कंडीशन में ये वैल्यू ज़्यादा थी तब तो ये GAV आपका आना ही था, इस कंडीशन में ये RENT आपका कम था तो भी ये क्या हो जाएगा आपका ग्रॉस एनुअल वैल्यू। ये देखिए सिर्फ तब होता है जब क्वेश्चन में मेंशन है घर आपका VACANT है। अगर घर VACANT नहीं है तो आप पूरा कंपेयर करेंगे कि भाई ये ज़्यादा है या ये ज़्यादा है, which ever value is more, वो आपकी ग्रॉस एनुअल वैल्यू बनती है। तो ये प्लीज़ कॉपीज़ में लिख लीजिएगा कि सबसे पहले आप EXPECTEDRENT लिखेंगे, फिर ACTUALRENT लिखेंगे, और दोनों में से जो RENT बड़ा होता है उसे हम लोग बोलते हैं GAV। ये आपको मैंने प्रीवियस वीडियोस में बिल्कुल डिटेल में बताया था कि EXPECTEDRENT भी कैसे कैलकुलेट करते हैं, और EXPECTEDRENT और ACTUALRENT में जो वैल्यू बड़ी होती है वो GAV होती है। मगर VACANT में ये केस आपका बदल जाएगा। VACANT अगर आपका एक महीने का है, दो महीने का है, तीन महीने का है, जो भी महीने का VACANT होगा आप ACTUALRENT को ही सीधे लिख देंगे ग्रॉस एनुअल वैल्यू। इन दोनों का कंपैरिजन करने की ज़रूरत नहीं होगी। ये प्लीज़ लिख लीजिएगा कि अभी आप आगे जब क्वेश्चंस करेंगे तो आपको एक ही घर दो तीन पार्ट्स में दिए होंगे। एक पार्ट होगा LETOUT, एक पार्ट होगा VACANT, तो वहाँ पे आपको कंफ्यूजन हो जाएगा कि VACANT या LETOUT में आप कैलकुलेट कैसे करेंगे। तो पूरे बारह महीने के लिए LETOUT है तो आप कंपेयर करके लिखेंगे, अगर एक महीने के लिए भी VACANT है तो आप जो ACTUALRENT आ रहा है उसको सीधे उठा के GAV की जगह लिख देंगे। बस इस तरीके से शो करना पड़ेगा, मगर कंपैरिजन नहीं होगा। फिर आप देखें यहाँ पे आपको म्युनिसिपल टैक्स जो गिवन है वो नाइन थाउजेंड रुपीज़ गिवन है और उसकी वैल्यू सीधे मेंशन कर दी है। ब्रैकेट में आपको गिवन है टेन परसेंट ऑफ MUNICIPALVALUE, मगर यहाँ पे डायरेक्टली आपको हाउस टैक्स या म्युनिसिपल टैक्स नौ हज़ार रुपये दिए। तो आप क्या करेंगे, इस GAV में से म्युनिसिपल टैक्स नाइन थाउजेंड को माइनस कर देंगे, इसमें भी और इसमें भी।
और इसको माइनस करके जो वैल्यू आएगी वो कहलाएगी आपकी एनुअल वैल्यू। तो एक लाख दस हज़ार में से नौ हज़ार माइनस करेंगे एक लाख एक हज़ार, नब्बे हज़ार में से नौ हज़ार माइनस करेंगे एट्टी वन थाउजेंड। तो ये आपकी एनुअल वैल्यू आपको मिल जाएगी। तो यहाँ पे मुझे सिर्फ यही आपको बताना था कि घर जब आपका VACANT होगा, जब देखिए घर आपका LETOUT है पूरे बारह महीने के लिए, तब आप इन दोनों का कंपेयर करिए। अगर ये ज़्यादा है तो ये आपका GAV हो जाएगा, ये ज़्यादा है तो ये GAV हो जाएगा। और जब घर आपका एक महीने के लिए भी VACANT है तो उस केस में इन दोनों का कंपैरिजन नहीं होगा। आप सीधे इसे उठा के कहाँ लिख देंगे, ग्रॉस एनुअल वैल्यू के सामने। EXPECTEDRENT के लिए आप कंपैरिजन करेंगे। अगर क्वेश्चन में मुझे म्युनिसिपल RENT गिवन होता, FAIRRENT गिवन होता, तो उन कंडीशंस में आप उसे कंपेयर करेंगे कि आप EXPECTEDRENT को कैसे कैलकुलेट करेंगे। बस जो ये VACANT होता है इसका इफेक्ट सिर्फ यहाँ पे पड़ेगा, ना म्युनिसिपल RENT पे पड़ेगा, ना FAIRRENT पे पड़ेगा, ना स्टैंडर्ड RENT पे। वो आपको जो क्वेश्चन में गिवन है आप उसी का ट्रीटमेंट करेंगे। बस जब घर क्वेश्चन में लिखा है कि भैया VACANT है तो उतने मंथ्स का तो RENT आपको नहीं मिला, उसका इफेक्ट सिर्फ आपके ACTUALRENT पे पड़ेगा। इसको यहाँ लिख दीजिए, जो MUNICIPALTAX गिवन है मैंने सीधे माइनस कर दिया, क्योंकि VACANT का सिर्फ यहाँ पे इफेक्ट होता है, सिर्फ ACTUALRENT पे। ना यहाँ मैंने ग्यारह महीने का कोई ट्रीटमेंट किया है, ना यहाँ मैंने ग्यारह महीने का कोई ट्रीटमेंट किया है। ये जो क्वेश्चन में आपको गिवन है आप पूरे साल का कैलकुलेट करके लिखेंगे। VACANT का सिर्फ दो जगह इफेक्ट होता है। पहला, ACTUALRENT आप उतने मंथ्स का निकालेंगे जितने मंथ्स आपने LETOUT किए हैं, और उसके बाद बिना कंपेयर करे ACTUALRENT सीधे आपका GAV हो जाएगा, इस कंडीशन में भी और इस कंडीशन में भी। तो I hope आपको इस समझ में आ गया होगा कि जब घर आपका VACANT है तो सबसे पहले उसका इफेक्ट सिर्फ किस पे पड़ेगा, ACTUALRENT पे, ना EXPECTEDRENT पे पड़ेगा, ना MUNICIPALTAXES पे, ना पूरे क्वेश्चन में कहीं और, सिर्फ किस पे पड़ेगा आपका ACTUALRENT पे। और उसके बाद दूसरा इफेक्ट क्या होगा कि ACTUALRENT में और EXPECTEDRENT में बिना कंपेयर करे कि कौन सी वैल्यू बड़ी है, जैसे हम लोगों ने प्रीवियस वीडियोस में कंपेयर किया था और एक्चुअली में आप जैसे कैलकुलेट करते थे वो ट्रीटमेंट भी VACANT के केस में बदल जाएगा और डायरेक्टली आपका ACTUALRENT क्या बन जाएगा, ग्रॉस एनुअल वैल्यू। बाकी MUNICIPALTAX हो, EXPECTEDRENT है, या जो भी क्वेश्चन में अदर वैल्यूज गिवन है वो आप जो क्वेश्चन में गिवन है पूरे बारह महीने की आप उसी को लिखेंगे, ना यहाँ पे कोई फर्क पड़ रहा है ना यहाँ पे। तो जो मैंने आपको इंपॉर्टेंट चीज़ बताई है उसको कॉपीज में नोट डाउन करिए, क्योंकि अभी आगे जब आप क्वेश्चंस करेंगे तो एग्जाम में देखिए ज़्यादातर क्वेश्चन आता है कि एक घर है उसका कुछ पार्ट LETOUT है, कुछ पार्ट VACANT है, अभी आपको आने वाली वीडियोस में बताऊंगा सेल्फ ऑक्यूपाइड है, तो ये सारी चीज़ें आपको एक ही क्वेश्चन में गिवन होती हैं। तो वहाँ पे आपको सबका अलग-अलग कैलकुलेशन करने का तरीका पता होना चाहिए कि जब पूरा घर LETOUT है तो आपको मैंने प्रीवियस वीडियोस में बताया था कंपेयर करके लिखते हैं, जब घर आपका VACANT होगा तो इस तरीके से आप करेंगे, बस वहाँ पे कंपैरिजन नहीं होगा। और जब घर आपका सेल्फ ऑक्यूपाइड होगा तो आने वाली वीडियोस में आपको मैं उसका ट्रीटमेंट भी बताऊंगा। इसको कॉपीज में नोट डाउन करिए, अपनी बुक का क्वेश्चन करिए। किसी भी बच्चे को अगर कोई भी डाउट होता है किसी भी क्वेश्चन में इससे रिलेटेड, तो ये मेरा इंस्टाग्राम पेज है, आप इसको फॉलो करिए और अपने डाउट्स मुझसे वहाँ पे सॉल्व करा लीजिए। और जिस भी बच्चों को मेरी वीडियोस पसंद आ रही है, प्लीज़ सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल का आइकन दबाइए, वीडियो को लाइक करिए। और जिन भी बच्चों को अगर मेरी लाइव क्लासेस ज्वाइन करनी है जो हम लोग ZOOM APP के थ्रू कराते हैं, इसकी बहुत मिनिमम फीस है और वहाँ आपको आपकी बुक का पूरा डिटेल में चैप्टर्स कराऊंगा, चाहे वो INCOMETAX हो या Bcom के जितने भी चैप्टर्स हैं, जितने भी सब्जेक्ट्स हैं, सबकी लाइव क्लासेस अवेलेबल। तो मुझे इस नंबर पे कांटेक्ट करिए और सारी डिटेल्स वहाँ पे मैं आपको बता दूंगा।